आप सब लोग मैं सल पामित महाजन और विलकम यौल अन दिस इंकरेडिबल प्रेट फर्म प्रिक्स वाला लक्षियन्स कैसे हैं आप सब लोग गुड़ इवनिंग गुड़ इवनिंग गुड़ इवनिंग एवरिवन क्या हाल चाल आप सब लोगों के जी गुड़ इवनिंग गुड़ इवनिंग गुड़ इवनिंग हेलो सर, हेलो सर, हेलो सर, येस, गुड इवनिंग भाई, क्या हाल चाला है, क्या जलना लाइक में बताओ, 11 से 12 का ट्राजीशन जो है, वो कैसा लग रहा है, पहले उसके बारे में बताएगे, कुछ मेजूस हो रहा है कि तुम बड़े-बड़े से हो गए हो कुछ के नहीं, अब हरकते भी बड़ी करनी है, चोटी-चोटी चीज़े नहीं करनी भाई, कुछ गुद इवनिंग बड़े, गुद इवनिग आप है, अब पॉजिटिव लग रहा है शर, A.P.E. अजिए यहां लग रहा है, अजिए लग रहा है, सलग रहा है, यहां अजिए ऑख आन्क यूू, तैंक यू, स्कूल क्या बाद है बड़ी बड़ी बाते कर रहे हैं तो अच्छा भी लग रहा है यह कौन सी फीलिंग होती है वाई मत सर बड़ी असर ड़ा लग रहा है तरने के तो कोई बात नहीं है ठीक है आप 11 जैसा पहाड चड़के आये है 12th certainly and believe me you will अगर अभी agree करोगे तो अभी agree कर जाना नहीं तो 12 जब खत्म होगी तब आप definitely मेरे से agree करोगे 11 का पहाड थोड़ा बड़ा पहाड है और 12 का पहाड थोड़ा छोटा पहाड है तो अगर 11 करके आ गए हो ठीक है तब भी 12 में तो बहुत अच्छा करोगे बहुत अच 97% बच्चा बात को ध्यान से सुनिएगा 96 to 97% बच्चा जो है क्लास 11 से 12 में आने पर इंप्रूव करता है 11 से 12 में आने पर इंप्रूव करता है एक कारण क्या है एक तो obviously थोड़ा सा experience हो गया कि वाई science में क्या करना है क्या नहीं करना है ये बहुत बड़ी बात है दूसरा समझ जो है वो बढ़ गई है ठीक है पता चल गया कि कहां गलतियां करी थी और उन गलतियों को अब repeat नहीं करना है ठीक है नहीं तो पता चलेगा अगले साथ 12 ही repeat करनी पड़ जाएगी ठीक है बढ़िया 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 आए 11 वेस्टिड है तब भी यार फिजिकल केमेस्टी में तो कोई टेंशन की बात नहीं है यह मैं क्योंकि पढ़ाऊंगा उसी इसाब से कि जिनका 11 वेस्टिड भी होना उनको ऐसा न लगे ओहो तर जी क्या बढ़ा रहा कौन स बढ़िया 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 ठीक है आओ फिर सुरू करें बैच का नाम जैसे आपको पता ही है ना लक्षे जेई बड़ जैसा के मशूर है तो वही है चैप्टर हमारा फिजिकल केमेस्टी का फर्स चैप्टर है लीक्विट सॉल्यूशन भी बोलते हैं यहां सॉल्यू बढ़िया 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 तीचर्स आए आप सब को ठीक है पढ़ाया भी उन्होंने बड़ मैक्सिम्म टाइम जो है आपको समझाया के 12 में क्या करना है 11 की किन गलतियों को रिपीट नहीं करना है बड़ आज की लाइव संख्या से आपको पता चल रहा हो होगा कि ऐसा नहीं है कहीं ना कहीं वो गलतियां कुछ बच्चे तो दोहरा ही रहे है ठीक है और वही बातें आपको नहीं करने हैं ठीक है लुकुल बिल्कुल बिल्कुल ठीक है इस बिल्कुल आओ क्या-क्या बातों के उपर ध्यान रखेंगे सबसे पहले उनको देखते हैं रूल्स टू अटेंड दा क्लास ये वो चीजे हैं जो आपकी बाक बॉन बनेंगी जो आपकी नीव पत्थर रखेंगी आपके IIT के पहुंचने के सपने तक अगर ये चीजें मिसिंग है रूल्स टू अटेंड दा क्लास अगर आपने जो है इन रूल्स को फॉलो नहीं किया है तो ठीक है तो मेक्शर करिए एक एक रूल को आराम से मैं बताता हूं थोड़ा थोड़ा इन पर बाते करेंगे और फिर पढ़ेंगे भी थोड़ी देर में बड़ सबसे पहला क्या है हमेशा जब भी आप क्लास ले रहे कॉपी हो पैन हो आपके पास हो आप वहाँ पे बैठके क्लास ले जाती है ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप अभी डाइनिंग टेबल पे बैठे हो और ऐसे एक चेर से दूसरे चेर पे ऐसे टांगे उपर करके बैठे हो और क्लास चल रही हो आ रहे हाँ बढ़िया तो लग अगले साल भी आप ऐसे ही बैठे होंगे ममी टीचर बढ़िया तो बढ़ा रहा है ठीक है तो मेक शूर करिए कि आप शान जगा पे बैठे हो रूम में कोई और नहीं होना चाहिए कॉपी पैन आपके हाथ में होना चाहिए ताह कि आप साथ साथ और हैड़ वरी वरी इंप की बाते हैं इसमें ममी को पापा को भाईया को दीदी को या गली महले के लोगों को या दोस्तों को इन्वाल्व नहीं करना है उन सब की बातों यहां नहीं होनी चाहिए यहां की बात वहां नहीं होनी चाहिए किसी परकार का इंटरफेरेंस नहीं होना चाहिए मेक शूर कर तब संख्या जो थी वो थोड़ी क्या थी कम थी अब धीरे धीरे संख्या बढ़ती जा रही है that shows कि दूसरे दिन ही क्लास में कुछ ऐसे वच्चे आए है unfortunately जो क्लास में लेट एंटर किया है कभी भी ऐसा नहीं करना अगर गलती से कोई एमर्जंसी हो गई घर पे आप बिमार हो गये या घर पे कोई अबड़ीमार हो गई आपने क्लास लेट जोएन भी अगर कर इनकरीए तो भाई क्लास को शुरू से देखें क्लास को शुरू से देखें अगर लेट आए भी है पहली बात तो शुरू से देखें तो शुरू से देखें तो आज फर्स्ट क्लास है तो आप सू स्वागतम है आपका आज की क्लास में मान लीजिए कल सेकेंड होगी यहां परसों जो भी थर्ड होगी ठीक है ऐसा नहीं होगा कि जो थर्ड क्लास है आपकी वो आपकी फर्स्ट क्लास हो चैप्टर की थर्ड क्लास आपकी फर्स्ट क्लास नहीं होनी चाहिए नहीं तो रिजल्ट भी थर्ड क्लास ही आएगा मैं प याप वर्क नहीं कर रही है इसका रीजन मुझे पता नहीं है सच में बताऊं तो कि क्या रीजन है इसका पाकी मेरी बात मेरी खाल से सुन रहे होंगे सारे जो स्टेक होल्डर्स है एक उनको जादा पता होगा इस बारे में ठीक है क्या बोला मैंने में लास्ट क्लास के नोट्स आप रिवाइज करके आए जो आज क्लास ली है उसके नोट्स को आज ही रिवाइज करना है जो मर्जी कंडीशन हो यार ठीक है थोड़ी तब्यत खराब हो तब भी करना है स्कूल का कोई काम मिला हो तब भी करना है आई पील का क अगर की उदर हो जाए हम next class से पहले पिछली class के notes को revise करके आएंगे करके आएंगे करके आएंगे अगर IT तक जाना है तो ये काम करने ही करने हैं और अगर IT तक नहीं जाना है तो मैंने बोला फिर कैसे भी करके आप कर सकते हैं ठीक है and always complete your homework along with DPP इस साल हम एक नई चीज एड कर रहे हैं that is homework questions देखेंगे DPP तो दी ही जाएगी that is daily practice problems ठीक है उनका solution तो आता ही आता है आपके पास but आज या इस साल मैं कहूं हम शुरू कर रहे है that is homework में कुछ questions दिये जाएंगे sir क्यों add कर रहे हो homework के questions पिर आपको पता है कि जो PYQs है ना खासकर JVN के वो बहुत जादा हो गए है sir क्यों बहुत जादा हो गए है हर एक साल में दो दो shift में paper हो रहे है हर एक shift में आठ आठ बार paper लिया जाता है तो एक है topic से अगर एक है question भी आता है तो तब भी बहुत सारे questions होते है पिछले सालों के मिला के तो कुछ questions मैं करूंगा आपके सामने class में कुछ questions आपको homework में दिये जाएंगे तांकि आप उन्हें try करें फिर उसके बाद homework का video solution अवेलिबल हो जाएगा आपको मैं ही बनाऊगा उसका video solution ऐसा नहीं है कि कोई और बनाएगा उसका video solution मैं ही बनाऊँगा इसी board में बनाऊँगा homework solution का video आपको अवेलिबल हो जाएगा that is for sure ठीक है आई नेक्स बात करते हैं चैट में चाहे लाइव हो या recorded हो देखे आज YouTube पे class है साथ में एप के साथ साथ तो कोई ऐसा issue है नहीं खास ठीक है बट आज के बाद जब भी next class आएगी make sure करिए कि चाहे लाइव हो class या recorded हो जो काम की बात है वो चैट में करिए सर ये वाले चीज समझ आ गई सर थैंक यू सर कुछ appreciation कर दिया ठीक है या किसी बच्चे ने अगर चैट में भी गलती से उपर है मेरा मतलब है यार मैं बता जरूर नों कि ये गलतियां होंगी बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं चाहे वो admit करें या ना करें वो उनके उपर है क्योंकि कभी हम कुछ गलती कर देते हैं और उसके बाद उसको admit नहीं कर पाते हैं कि शरम आती है ठीक है कि डाट इस ठिक है काम की चीज़ें भी बोलरे भी बच्चे कि बात उनके बात बकरोथ है ठीक है लडकियों से टेलीग्राम आईडी इंस्टाग्राम आईडी है ना वाटसएप नंबर फोन नंबर मांगने बंद कर दीजिए अब आप 11 से 12 में आ गया है ना शो करिए हमने को मिलती है कि सर 11 जो थी वह बहुत अच्छी नहीं गई थी वर 12 में आते हमने महनत करी अपनी गलतियों को सुधारा और अब हम आयर्टीन हैं ठीक है नेक्स्ट मैक्सिमम नोट्स क्लास के साथ बनाएगे ठीक है जब मैं यहां पर बोल रहा हूं तब आपका पैन भी साथ साथ चलना चाहिए मेरे पैन के साथ साथ भी कुछ ना कुछ नोट्स हर एक बच्चे के रह जाएंगे हर बच्चे गभरानी कोई दूरुत नहीं है मै यह जगा छोड़ दीजिए जब क्लास खतम होगी क्लास से 10-15 मिनट तक के बाद आपको पीडिया फॉर्म में क्या मिल जाते हैं नोट्स मिल जाते हैं वहां से अपने नोट्स कम्प्लीट कर लीजेगा कोशिश करिए क्लास के साथ मैक्सिमम नोट्स बनाने की जब नोट्स समित महाजन यह मैं लिख रहा हूं तो आपने पता क्या कर रहा है कॉप्पी आपकी नीचे होगी पैन आपके हाथ में होगा गर्दन आपकी हमेशा मेरी तरफ होगी कैमरे की तरफ होगी कहने के मलब आपके मोबाईल लैप्टॉप टीवी जहां पर भी आप वीडियो पिर लिख निम इस फिर लिखा है इस नहीं ऐसे नहीं रही दिखागсте म ra सामने हैë नीचे चलता रहाइगा माई नेम इज vapor देखा देखा लेकोर आपको प्राउलम आईगी मैं बता जा जैता हूं आपको क्या ἐlt & क्लास मेरी फिजिक्स क्रीश के मैद कियो कि सी यृटि य नहीं लिख पाएंगे, कभी भी कोश्चन को complete नहीं लिख पाएंगे, क्योंकि कोश्चन बहुत बड़े-बड़े होते हैं, कोश्चन बहुत बड़े-बड़े होते हैं, जब भी notes बना रहे हैं, कोश्चन के पहले दो words लिख लो, वस, कितने बोला, पहले दो words लिख लो, ठी किई क्लास के बाद उसको कंपलीट करे ठीक है very important point I am extremely proud to say के मैं doubt section में बहुत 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 ज़ादा समय लगाता हूं पिषले साल जतनी अरजुना जी टू पॉइंट होके बच्चे थे वो इस बात को vouch कर सकते हैं कि कभी कभी तो रात के दो बजे तक तीन बजे तक मैं आपकी class के doubt solve कर रहा था और यह बच्चों को पता है मैं ऐसा brag नहीं कर रहा हूँ मैंने बहुत अपनी नीडे खराब करी हैं class आँखों के नीचे जो आपको डार्क सर्कल्स नदर आते हैं वो इसी कारण नदर आते हैं आई पुटे लॉड अफ टाइम ठीक है मैं अपनी पर्सनल लाइफ का बहुत टाइम इस डाउट सेक्शन में लगाता हूँ क्योंकि किसी बच्चे का डाउट बताने से एक तो उसका डाउट क्लियर हो जाता है एक हमें भी समझ आता है कि next class में क्या-क्या variations लेके आने है problem किदर जा रही है solution किदर है ठीक है तो it is बिलकुल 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 ना बच्चे yes sir yes sir yes sir बोल भी रहे है ठीक है I have like मैं बहुत टाइम लगाता हूं मुझे प्राउड भी है इस बात पर क्या मैं गरव कर रहा हूं इस बात पर हां मैं गरव कर रहा हूं क्योंकि मैंने दिन रातों की नीद अपनी खराब करिया यार इस टॉपिक के लिए ठीक है वरे इंपॉर्टेंट पॉइंट यह खासकर एप्ली केवल है उन बच्चों के लिए ठीक है जो के रिकॉर्डड़ क्लास लेते हैं ठीक है रिकॉर्ड़ क्लास लेना कोई गुना नहीं है बहुत अच्छी बात है ठीक है बस इतना ध्यान रखना यार कि बैक लॉग मत क्रि बहुत जल्दी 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 बढ़ा रहा हूं हाई मैं नहीं जल्दी जल्दी बढ़ा रहा हूं वो स्पीड 2X पे है आप इस वीडियो को भी देखेंगे आपको लगेगा यह पॉइंट्स भी मैंने बड़ी जल्दी जल्दी बता दिये मैंने जल्दी जल्दी नहीं भी बताया है, speed to x पे कर रखी है, इस कारण आपको लग रहा है, ठीक है, आईए, बात करते हैं, एक ऐसी चीज के बारे में, जो 50% of the competition, को या तो increase करेगा, या decrease करेगा, the name is backlog, ऐसा नहीं है, कि जिनका backlog हो जाता है, उनकी selection नहीं होती, नहीं ऐसा नहीं है, जूट नहीं बोलन चाहिए, जिनका backlog हो जाता है, उनका भी selection हो जाता है, बट ये एक ऐसा point है, जो कि 50% serious students को define करता है, आज की class, आज लेनी ही लेनी है, दुनिया इदर की उधर हो जाए, दुनिया इदर की उधर हो जाए, कोई काम हो, घर पे कोई काम हो, कोई बिमार हो, कुछ भी हो, आज क्ल live class लीजे, live का अपना ही मजा होता है, ठीक है, बट अगर कोई recorded class भी लेना जाता है, even then it's okay, हर एक का अपना routine अलग-अलग होता है, ठीक है, आप recorded class भी ले सकते हैं, बट आप backlog नहीं होने देगे, मैं last year भी बच्चों को एक ही बात बोलता था, आपको भी अभी एक ही बात इस एक वो, बहुत अच्छा, Hollywood TV सीरीज है, उसका नाम है, Game of Thrones, Game of Thrones में दो करेक्टर हैं, एक इसमें से teacher है, और एक इसमें से क्या है, student है, ठीक है, यह जो student है, जब इनके father, जो इस teacher के पास लेके आते हैं, और कहते हैं कि इसको तलवार बाजी सिखाई जाए, यह लड़की बहुत जो है, वो चंचल होती है, ठीक है, शरारते करती रहती है, ज्यादा focus initial days में अच्छा नहीं होता है, ठीक है, teacher सिखाने की कोशिच करता है, थोड़ थोड़ी चीजे सीखता है, सीखती हैं यह, बट हाँ, चंचलता maintain रहती है, धीरे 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 improvement आने लगता है, फिर चोटी मोटी चीज नहीं है, it's all about life and death, ठीक है, teacher द्वारा दी गई सीख इनके लिए यही रहती है, कि there is only one God, क्या, there is only one God, and उस God का नेम है death, God का नेम क्या है, death, आज जब death आएगी, तो तुम क्या बोलोगी, यह बोलती है, आज आएगी अगर death तो मैं बोलूँगी, not today, आ किसी और दिन की और दिन देखी जाएगी, same is the case with you people also, ठीक है, एक बहुत बड़ा flaw है आपकी preparation में, जिसका नाम है backlog, बैक लॉग जब आज आएगा, तो उसे हम क्या बोलेंगे, that is not today, आज बैक लॉग नहीं होगा, यार किसी और दिन होगा, होगा, नहीं होगा, पता नहीं बड़ डेफिनेटली, आज बैक लॉग नहीं होगा, नहीं होगा, नहीं होगा, इस दो शब्दों ने, not today ने, मुझे कम से कम नहीं, तो अगर मैं जूट ना बोलूँ, तो एक लाग के करीब करीब, बच्चों का बैक लॉग होने से बचाया होगा, different different batches को मिला के, जो भी हमारा कभी backlog नहीं हुआ, आप 50% लोगों से आगे निकल जाओगे, सिर्फ एक बात को follow करके, single point which can be followed and make you 50% लोग जो हो पीछे चलेगे, ठीक है, that is backlog नहीं होने दना, ठीक है, आप देखिए, आप इस तरह से भी समझ सकते हैं, ठीक है, ये क्या है सर सामने image के अंदर, ये हम हमारा लक्ष जेई बैच है, और ये चल रही है उसकी तपस्या, ये तपस्या यह बाई, अगले कुछ महीने ये तपस्या ही चलती रहेगी, ये जौला जलती रहेगी, जिसमें आप भी शामिल हैं, जिसमें मैं भी शामिल हूँ, जितना इस आग में हम लोग भुनेंगे, जलेंगे, मेहनत करेंगे, उतना जादा end में जाके result शांदार आएगा, ठीक है, मान लीजिए, अगर आज, ये जलती हुई लकडियां क्या है, ये जलती हुई लकडियां आप और हम, दोनों मिलाके हैं, आप और हम, दोनों मिलाके हैं, ऐसा नहीं है, कि इनमें आप है, मैं श शामिल नहीं है, ऐसा नहीं है, ये हम है, जो जल रहे हैं, तप रहे हैं, result वाले दिन जो हैं, वो shine करेंगे, ठीक है, अब ध्यान से सुनिए, समझे, मान लीजिए, अब मुझे बताईए, इसमें से एक log of woodloo में, एक लकडि का टुकड़ा, जो अभी जल रहा है, इसे अगर मैं remove कर दूँ यहां से, तो बताईए क्या होगा, जो यहां पर जल रहा है, इसको remove कर दूँ तो क्या होगा, क्या होगा, बताईए चल्दी चल्दी कुछ बच्चे कह रहे हैं, सर आग कम हो जाएगी, कुछ कह रहे हैं कि सर बर्निंग स्टॉप हो जाएगी, कुछ कह रहे हैं कि हीट कम होगी, ठीक है, सबसे पहला impact, पता है कि इसको पड़ेगा, सबसे पहला impact, सबसे पहला impact पड़ेगा उस log of wood को, यह log of wood जो अभी जल रहा है, तप रहा है, तैयार हो रहा है, उसकी log क्या होती जाएगी, कम होती जाएगी, और थोड़ी देर बाद यह क्या हो जाएगा, stop burning, जो सारी मेहनत थी, इतनी मेहनत करी थी, जब कोई चीज को जलाते हैं न, शुरू में बड़ी परेशानी होती है, दीरे दीरे चीरे चलके, वो law क्या हो जाती है, set हो जाती है, आप एक बार यहां से बाहर निकला, थोड़ी देर बाद क्या हो जाएगा, यह burning stop हो जाएगी, यहां पर क्या चा जाएगा, darkness हो जाएगी, है न, यह होगा कि नहीं होगा, ठीक है, यहां पर law कम होगी, वो एक अलग बात है, बट इस लक अगर आप में से कुछ टुकडे इधर से इधर आगए, जलनाश बंद हो जाएगा, ठीक है, थोड़ी देर बाद उनको अपने आसपास क्या नजर आएगा, अंधेरा ही अंधेरा नजर आएगा, फिर ऐसा लगने लगेगा, कि क्लास 12 में आईटी करना मुश्किल है, क्लास अपने आप भी क्या हो जाता है, डाउन हो जाता है, अपने आपको लगने लगता है, हम नहीं कर सकते हैं, नहीं भाई, तुम कर सकते हो, तुम नहीं कर सकते हैं, तो कोई भी नहीं कर सकता, condition apply is, there is only one condition, कि आपको जनना पड़ेगा, you have to come here a day in and day out, ऐसा नहीं है, कि कुछ द इसका जवाब तो भाई साब मेरे पास भी नहीं है अच्छा किसी और इंसिचूट का एड आया ये नहीं मैंने देखा भाई ये नहीं देखा मैंने अच्छा आईए बात करते हैं सबसे पहले सर हम क्लास में क्या क्या करेंगे क्योंकि कुछ बच्चे देखे मुझे अर्जुना जेई 2.2 से जानते हैं तो उनको पता है कि हम क्लास का लेवल धीरे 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 कैसे उपर उठाते हैं बड़ कुछ बच्चे नए भी होंगे उनका भी सुस्वाक्तम है वो भी equally important है जितने पिछले साल हमारे पास बच्चे जुड़े हुए थे सबसे पहले क्या सर आप स्कूल के लिए दाट इस TBSC बोर्ड का जो हमारा स्लीबस है क्या आप उसको कैटर करेंगे आंसर है यस आपको कोई भी स्कूल के लिए और ट्विशन लगवाने की जरूरत नहीं है नहीं है नहीं है थियोरी का कोई भी aspect हो वो deal किया जाएगा numericals कुछ आसान आते हैं CBSC में उनको भी कैटर किया जाएगा आप यही देखेंगे जब कोई थियोरी पढ़ाई जाएगी उसमें CBSC का लेवल का हम पढ़ेंगे क्या सर हम उसके PYQs करेंगे फिर भी बात आपने अगर यह मुझसे question पूछा है तो आप मुझे जानते ही नहीं है I can vouch for it I can say it factual info दे रहा हूँ आपको बड़ी बातें नहीं कर रहा हूँ मैं जितने मैं PYQs कराता होना शायद ही कराता होगा शायद ही यह आप आपको लगता है नहीं यह बात सच नहीं है एक बार अरजुना जेई टू पॉइंट होके आप अपने नोट्स कोल के देख लीजिए इन में से maximum question maximum क्या सारे question या तो class में हो जाएंगे या homework में उलाएंगे class में भी मैंने ही कराने है homework का video solution भी मैंने ही देना है हमारे पास एक बहुत बड़ी team होती है जिसकी हम help ले सकते हैं और मैं उनको ये काम दे सकता हूँ बढ़ ऐसा नहीं होगा class में, homework में और DPP में यह सब अपने आप deal हो जाएगा क्या सर हम इसमें future के जो questions आ सकते हैं क्या वो करेंगे सर ये हम कब करेंगे ये हम कब करेंगे एक तो यहाँ पर होगा एक तो यहाँ पर होगा class में homework में यह DPP में ठीक है और कहाँ पर होगा last year भी हमने level up lectures काफी chapters के दिये है कुछ एक दो chapter के नहीं भी दिये है उसका कारण यह था कि वो chapter class 12 से related है class 12 में और topic हो जाएंगे और class 11 के end में revision भी होगी तब भी दिये जाएंगे level up lectures last year भी मेरे खाल से 12, 14, 15 lecture तो last year भी आये थे इस साल भी आएंगे और जो class 11 के बचे होंगे वो भी करेंगे ठीक है जी बिल्कुल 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 सर क्या कोई हमें books लेने की जरूरत है आईए उनके बारे में बात करते हैं दो ऐसी books है जो आपके school slaybers के लिए as well as jay mains के लिए must है वो दोनों books यह है यह मस्ट है यह आपके पास होनी ही चाहिए सर क्या इस में से हमें chapter को read करना है यह पार्ट वन है class 12 की ncrt का यह पार्ट टू है मेरी physical chemistry के जो chapters है वो सारे इसी में है पड़ आपको obviously organic के लिए भी यह पढ़नी पढ़ेगी पोई इसा रासता है नहीं कि आप न पढ़ें सर यह कब पढ़नी है very important point यह कब पढ़नी है जब chapter क्या हो जाएगा finish जब chapter क्या हो जाएगा that is finish हो जाएगा तब आपको वो chapter एग बार आपको ncrt reading करनी करनी है यह must है यह किताब आप सब के पास होनी चाहिए for sure होनी चाहिए ठीक है सर हमारे पास नहीं है तो आप ncrt की website पे जाके इनको download भी कर सकते हैं अगर आप purchase नहीं कर सकते हैं तो इनको download भी कर सकते हैं एक और book है हमारी ncrt punch की पंकत सर्वारा लिखी गई है यह book भी J.Mains तक के लिए बहुत अच्छी किताब है हमने उसी point of view से लिखी हुई है इस किताब को ताकि J.Mains का हर एक question हम इसके लिए cater कर सके बट क्या यह compulsory है नहीं यह optional है इस book is optional किसी भी किताब को purchase करने से पहले एक बार नहीं सो बार सोचेगा फिर ही किसी किताब को purchase करियेगा अगर आपने बिना सोचे समझे किसी book को purchase कर लिया बस फिर उसे purchase ही कर रखेंगे आप उसे करेंगे नहीं ठीक है यह सिरफ J.Mains के लि यह चार बहुत अच्छे अच्छे options हैं डाट इस फिजीकल केमिस्ट्री एन नवस्थी सरकी श्रीबालाजी पब्लिकेशन की advance के लिए एक pioneer है यह किताब पिछले 10-15 सालों से किताब बहुत अच्छे लेवल की बनी होई है अडवांस लेवल के अच्छे questions हैं especially level 2 में especially level 2 मे जेए अडवांस फिजीकल केमिस्ट्री सिंगेज की ठीक है दो पार्ट आते हैं इसके पार्ट वन पार्ट टू ठीक है मैंने पार्ट टू लिखा है यहाँ पर डाट इस फोर क्लास 12 प्लिवरी अच्छी है इस किताब में questions भी अच्छे दे रखे हैं जैसे इसमें जेई मे इडवांस के कुछन हें वुक ये वह hugely ऑप्श्चनल है ठीक है यहाँ पर अगली किताब है डटेश बाइप पियर संबनेरेश कुमार सरखीट इस फिजीकल के मेंस्ट्रीप लेफे Uber अच्चे कोश्चन है एडवांस के लेवल के कुछ गई हुए हैं ठीक हालक प actually I'll और उसको chemistry की किताब में डाल रखा है, तो obviously, but still, it's a good book, I would say it's a good book, that is also optional, ठीक है, next, last but not the least, very very important, that is Lakshay J.E. का हमारे PWK modules, जिन जिन बच्चों ने ये किताब परचेस करी हुई है, मैं इस में से homework दूँगा ही दूँगा, that is for sure, but क्या इनको परचेस करना चाहिए, answer है, no, it is optional, किसी भी एक किताब को लेने से पहले, मैंने फिर repeat कर रहा हूँ, 100 बार सोचना, आपके पास इतना समय ही नहीं बचने वाला, आपके पास इतना समय नहीं बचने वाला, के class के question, homework के question, DPB के question, जिसके अंदर PYQ, J.E. means के भी आ जाएंगे, J.E. advance के भी आजाएंगे, future questions भी J.E. advance के, उसके बाद आपके पास समय बचने वाला ही नहीं है, नहीं है, कि आप किसी किताब को कर सकें, बड़ फिर सर आपने ये किताबे क्यों बताई हैं, क्यों बताई हैं, इस कारण बताई हैं, क्योंकि आपको as a teacher, हर दूसरे दिन ये questions मिलते रहेंगे, सर किताब बता दो, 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 तो मैं उन questions से बचना चाहता हूँ, बार बार, इसी कारण मैंने किताबों के नाम यहाँ पर आपको लिख दिये हैं, बट हैं ये optional ही, ठीक है, कोई compulsory नहीं है इनको purchase करना, सर, other state boards के हैं, हाँ, तो जितना हमारा CBAC के slaves होता है, उसको तो हम कराते हैं, कराते हैं, ठीक है, सर, क्या, आप एन नवस्ती से home work दे सकते हैं, सच बात बताएं, देखो, कुछ भी commit करना, पहली class में बहुत ज्यादा आसान होता है, ठीक है, answer है no, हाँ, क्या आप physical chemistry के जो questions हैं, जो class में कराएंगे, या ये वाला home work जो देंगे, ये वाला, ये वाला, ये जिसके मैंने video solutions भी देने हैं आपको, क्या ये इसमें आप इन किताबों में से questions लेंगे, yes, definitely, कुछ question module में से भी हो सकते हैं, नीरे कुमार में से भी हो सकते हैं, इसमें से भी हो सकत हैं, ठीके, वो मेरा काम है न, क्योंकि मुझे पता है कि मुझे क्या करना है, क्या नहीं करना है, ठीके पिटा, करें जी फिर, शुरू करें, अब आज की class को, शुरू करें, आज की class को, solution के लिए तैयार हैं, आप सब लोग, करें, शुरू करें, आज की class को, शुरू करते हैं, आज की class को, चेप्टर का नाम, obviously, क्या है, that is, liquid solutions, आज किन छोटी-छोटी बातों के बारे में हम बात करेंगे, सबसे पहले हम बात करेंगे, कि solution होता ही क्या है, ठीके, फिर उसके बाद हम बात करेंगे, कि solution के कौन-कौन से components होते हैं, solute हो गया, solvent हो गया, solution के types के बारे में भी बात करेंगे, एक छोटी सी term है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, that is, mole, जिनकी भी 11 बरबाद होगी, 11 में जो-जो topic discuss होने वाला है, वो सारी मेरी जिम्मेवारी, आपकी जिम्मेवारी नहीं है, मेरी जिम्मेवारी है, कि class 12 में अगर वो topic use हो रहा है, तो पहले मुझे उसको पढ़ाना है, यह मेरा काम है, हाँ, 12 में पढ़ने के बाद भूलना नहीं है, वो आपका काम है, ठी और कॉपी नमबर बता दो नोटबूक्स बता दो ये क्या होता है इसान ओमैनी नोटबूक्स जूड मत बोलना और कॉंसेंट्रेशन टंप्स पढ़ेंगे हैं क्या नोटबूक्स बता दो कॉपी बता दो क्या बता हूँ उसमें new copy लगा लिजे में physical chemistry की अलग लगेगी inorganic की अलग लगेगी मैं physical chemistry पढ़ा रहा हूँ तो physical chemistry में शुरू हो जाईए पहला chapter है that is solutions और कौन सी notebook होती है आईए बात करना शुरू करते हैं सबसे पहली time है that is solution सॉल्यूशन होता क्या है सबसे पहले वो बताईए solution भाई यह क्या होता है पहली बात तो यह क्या होता है mixture होता है mixture होता है mixture का क्या मतलब है 2 या 2 से ज़्यादा चीजों को आपस में mix किया जाता है तो उसको क्या बोलते हैं हम solution General terms में अगर हम बात करें जो Binary solution होता है फिटा Binary का मतलब क्या है दो कमपोनेंट से मिलके बना हुआ कितने कमपोनेंट से मिलके बना हुआ दो चीजों से आपस में मिलके बना हुआ उस solution को क्या बोलेंगे आप Binary solution Sir, example दीजिए binary solution के भाई, पानी लिया, पानी के अंदर के डाल दी, चीनी डाल दी ठीक है, तो क्या ये binary solution हो गया Yes, ये दो चीजों से मिलके बना हुआ है Yes, एक है sugar, एक है water Sir, कोई और example दीजिए पानी लिया, पानी के अंदर नमक डाल दिया, salt डाल दिया ये भी binary solution है ये किन दो चीजों से मिलके बना हुआ है सर नमक salt and that is water ठीक है आच्छा binary solution के अंदर component कितने होंगे दो सर उनके नाम क्या क्या होते सर एक होता है solvent और एक होता है solute sorry solute लिखना था solute solvent वो होता है जिसमें चीज co-dissolve किया जा रहा है solute वो होता है जिस co-dissolve किया जा रहा है सर एक्जामपल देंगे एक्जामपल हाँ बिल्कुल देंगे एक्जामपल ये देखिए ये पानी था water पानी पानी रहे खारे पानी रहे इसके अंदर आपने add कर दिया sugar चीनी ठीक है हिंदी चीनी भाई भाई वाला नहीं sugar के बारे हिम बात कर रहे हैं जिसदी चीनी को आप खाते हैं वह हो लिजुगर solvent के अंदर sugar को dissolve किया जा रहा है sugar जिस को dissolve किया जा रहा है वो क्या होगा that is solute ठेके, water, जिस में डिस्वाल्व کیा जा रहा है, वो क्या होगा, solvent यह थो बहुत आसान हो गया, ठेके, यह बहुत आसान हो गया सर जैसे एक और एक्जम्पल दीजे, एक और एक्जम्पल लीजे यह रहा, water और इसके अंदर अब की बाट हम क्या ढाल रहे है, salt जिस को डिजॉल्व किया जा रहा है तो वो क्या होगा सॉल्यूट जिस में डिजॉल्व किया जा रहा है वो क्या होगा सॉल्यूट सर आप बार बार ऐसा नहीं कर रहे एक आप ने क्या लिया है Solid substance लिया है दूसरा आपने क्या लिया है Liquid substance लिया है तो जो Solid वाला होगा General बात कर don'tありますенное वो क्या होगा Solute quantity कम है obviously इसकी और जो Liquid वाला होगा उसकी quantity अगर जादा है है तो वह क्या होंगा सफस्विंट होगा स्वालट र송डर ओल्टा करनों यह वाला jak जादा है और यह वाला कम है यह वना माउन्ट सुलिट वाला यह वाला सब्सौना सब्स्राइब और यह सौलिट की तरह घाम करेंगा तो है सूल्वेंट एक सॉलिड था एक लिक्विड था अगर दोनों लीकुड नों लीकुड मैंने तर मैंने पिच्चरों में देखा है लोग क्या करते हैं अलकॉहल चराब है ना डो गुट पिला दे साथ हिया बाकी मेरे उतरोड दे डेडिकेट्ट सॉंग ठीक है सर शराब के अंदर पानी डालते हैं सर पानी ठीक है नहीं सर पानी के अंदर शराब डालते हैं मेरे ख्याल से तो जितना मैंने मूवीज में देखा है शराब के अंदर मेरे ख्याल से पानी डालते हैं ठीक है तो अब बताइए solvent कौन होगा और solute कौन होगा क्या होगा क्योंकि यह भी liquid है यह भी liquid है अगर इसकी volume हाई है इसकी volume हाई है तो यह solvent होगा इसकी volume अगर less है तो ये solute होगा सर उल्टा हो जाता अगर इसकी volume जादा होती इसकी volume कम होती तो ये solvent हो जाता ये solute हो जाता जितना मुझे याद आ रहा है J.E.A.D.V.A.S. 2008 का question है comprehension type question आया था उसमें क्या था इतेनल और water का ही mixture लिया गया था बड़ उसमें था क्या इतेनल की volume जादा थी water की volume कम थी जिसकी volume जादा होगी वो solvent होगा जिसकी volume कम होगी वो क्या होगा solute होगा सर अगर दोनों equal होंगे तो ऐसा question नहीं आएगा बड़ माल लीजे अगर आया भी है तो water जो है वो क्या होगा solvent होगा water जो है वो क्या होगा solvent होगा ठीक है throughout the chapter मैं solvent को A से denote करूँगा solute को B से denote करूँगा क्या solvent को क्या करूँगा A से और solute को क्या करूँगा B से कहीं पर भी B word मैंने use किया हो तो समझ जाना सर solute के बारे में बात कर रहे हैं अगर कहीं पर भी मैंने A word यूज़ किया हो तो समझ जाना कि that is solvent के बारे में बात कर रहे है ये देखिए एक example ये pure water है इसके अंदर right now कोई भी sugar नहीं है तो एक ही component है that is water जैसे जैसे आप इसमें sugar डालते जाएंगे sugar dissolve होती जाएगी होती जाएगी होती जाएगी होती जाएगी एक ऐसा समय आएगा जब sugar dissolve होना बंद हो जाएगी उस solution को हम लोग क्या बोलते है saturated solution क्या बोलते हैं हम लोग saturated solution जब तक sugar dissolve होती जा रही है पानी में जब तक sugar dissolve होती जा रही है वो क्या कहलाएगा unsaturated solution और जब sugar dissolve होना क्या हो जाएगी बंद उसे क्या भोलेंगे हम saturated solution सर ऐसा हमने अपने घर में होता हुआ देखा भी है कब देखा भई सर जब मम्मी चाशनी बनाते है या कोई हलवाई वेगारा भी क्या बनाता है चाशनी बनाता है चाशनी में क्या होता है पानी होता है पानी में उपर से क्या डालते है चीनी डालते है और उसको mix करते रहते है मस उसमें फरक कितना है कि नीचे गरम कर रहे होते हैं ठीक है पर क्या लिखना है पिटा जो मैं लिखवा रहा हूँ कुछ लिखना है ठीक है हाँ जो जहां से पेपर में कोशन आएगा उसे हम बोलते हैं MIT क्या बोलते हूं M.I.T. that is most important things paper में जब कोशन आएगा और इन ही में से आए नोट सारी ही बनाने जो मैंने लिखाया है वो सारे ही नोट से टीक है जिन में से पेपर में कोशन आएगा या आप यह भी कह सकते हो हमारे शॉट्प नोट का एंसर पूरा पढ़ लिया एंड में जाके तो इतना साई रिवाइज करके जाना होता ना पू सबसे पहले हम टाइप्स ऑफ सॉल्यूशन के बारे में बात करेंगे यह एक आपको नजर आ रहा है टेबल यह टेबल एज इस हमने एंसी आर्टी में से लिया है एन सी आर्टी की बड़ी इंपॉर्टेंस है बढ़ी इंपॉर्टेंस है इथनी जादा नहीज जय नहीं बट हूँ जादैंएंपोर्टेंस आज की टेट के जो जई-ई-मेंस के कोशन आ रहे हैं इसी कारण हमने यह जो पूरा का पूरा जो यह आपको टेवल नजर आ रहा है यह आपको नजर आएगा यह हमारा आज का सबसे पहला एमाइटी है जब गैस होगा उसे बोलेगे हम गैसियस सॉल्यूशन सॉल्यूशन जब लीकुड होगा उसे हम बोलेंगे लीकुड सॉल्यूशन सॉल्यूशन जब सॉल्यूशन होगा उसे हम बोलेंगे सॉल्यूशन आएए सॉल्यूट और सॉल्यूट के बारे हम बात करते हैं अगर solute B gas है, solvent B gas है, तो जो solution बनेगा वो एक type का gaseous solution है, ठीक है, और इसके example क्या है, mixture of oxygen and nitrogen gases, सर सीधी तरह नहीं लिख सकते कि इसका mixture air है, क्योंकि air की अंदर oxygen भी होती है, as well as nitrogen भी होती है, क्या ये सारे example आपको याद करने हैं, थोड़ा दिमाग लगाईए, कोई आप से के air के अंदर solvent कौन है, और solute कौन है, सर, solvent होगा, nitrogen क्योंकि वो 78% होता है, solute क्या होगा, that is, oxygen क्योंकि वो approximately 21% होता है, तो दो नहीं gas है, तो गैस ये solution है, मलगे आपको याद करने की कोई बहुत ज़्यादा जरूरत नहीं है, अगर solute liquid है, और solvent gas है, यानि कि liquid को gas के अंदर dissolve किया गया, liquid को gas के अंदर dissolve किया है, example है, chloroform mixed with nitrogen gas, क्या chloroform का formula पता है, yes, CHCl3, nitrogen का तो चलो पता ही होगा, that is, N2 gas, सर, ये chloroform कौन सा liquid है, भाई आपने देखा नहीं है, क्या वो पुरानी हिंदी movies आपने देखी होंगी, जिसमें करते हैं, एक henki लेते थे, उसके उपर कुछ liquid डालते थे, और फिर उसको किसी के भी नाक के उपर उस liquid को रख देते थे, और थोड़ी second बाद ये वो आदमी क सर, इतनी शुरुबात से नहीं पढ़ना था, भाई मजबूरी है, अगर हमने कमिट किया है, जीरो से स्टार्ट करेंगे, जीरो से स्टार्ट करना चाहिए, सिर्फ बोलने में नहीं करमों में भी होना चाहिए, सब को मौका मिलना चाहिए, जिनकी 11 अच्छी गई है, उन ब देखें, मैं एक चीज जो के पढ़ाई से related नहीं है, उसको मैं एक ही बार बोल सकता हूं, पढ़ाई से related चीज़ों को मुझसे दज़बार बोलástico वालूँ, क्या इसको लिखना है, कितनी बार बुछना है, कितनी बार बोलना पड़ेगा एक बात को न, कितनी बात देखिए हर एक बात का कोई limit होती है यहां तो आप अभी class में आए हैं और फिर आपको पता ही नहीं है ठीक है जो class में लिखवाया जा रहा है सब आपको लिखना है ठीक है नेक्स्ट है solid solute है gas जो है वो solvent है solid को gas के अंदर डिजॉल्व किया गया है एक्जामपल है camphor in nitrogen gas nitrogen gas क्या होती है वो तो पता है सरी एक camphor क्या होता है पिटा इसको कपूर बोलते है सरी होता क्या है दिवाली की आप पूजा करते होंगे वो एक white सी देखिए ऐसे white सी टिक की टाइप होती है ऐसे rectangle टाइप होती है white सी ऐसी जिसको हम जलाते है ठीक है वो camphor ही होता है वो camphor ही होता है बिल्कुल बिल्कुल ठीक है तो camphor in nitrogen gas liquid solution ठीक है gas solute है liquid solvent है oxygen dissolved in water भाई इनके example याद नहीं कर रहे हैं यह understood है यार दिमाग लगाना ही नहीं है जिस चीज में ठीक है हाँ टेवर जरूर बना होना चाहिए कम से कम आपको यह बात पता जरूर होनी चाहिए ठीक है हाँ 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 कुछ बच्चे कह रहे हैं यह clear नहीं है अब उदाएगा clear देखना करा है अब उदाएगा clear देखिए अब clear अब clear अब clear ठीक है आगे बढ़ देखिए मैं इसका काम की बातें करते हैं है ठीक है लीकविड ही सॉल्यूट है लीकविड ही सॉल्विट है सरी बात हो गई जब आपने मुला ना शराबी शराब पीते हैं आहां अस्तर बिलकुल एलकॉल के अंदर वाटर को डिजॉल्व किया जाता करेंगे वाटर में वह भी इसी का एक्जामपल है ठीक है एक बच्चा करना एक कैमफर का फॉर्मूला नहीं करना है ठीक है और गैनिक में करना एक कुशन आया था आज से कुछ साल पहले कैमफर के अंदर इतने स्टीरियोजेनिक सेंटर है बड़ मैं और गैनिक नहीं पढ लए यह क्या होती है गैस होती है और पैलेडियाम को कैसे लिख जाता है ठीक है यह एक सॉलिट होता है यह solvent है, यह solute है, very very important is this one, liquid solute है, solid solvent है, example है, amalgam of mercury with sodium, मैं बताता हूँ, amalgam लिखा कैसे जाएगा, पहली बात, पर यह amalgam होता क्या है, यह alloy होता है, मरकरी का, HG कहना है, HG कहलो, HG सिंबल है, मरकरी का, with metal, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, amalgam बोलते हैं, ठीक है, और example, सर को यह example दे दो, example है, sodium amalgam, उसको represent कैसे किया जाता है, लिखा कैसे जाता है, amalgam होता क्या है, जब mercury का alloy है, किसी metal के साथ, alloy तो पता है है, ना, हाँ सर, जब different metals आपस में mix होते हैं, different metals आपस में mix होते हैं, ठीक है, example है sodium amalgam, सर इसको कैसे लिखा जाता है, ब्रैकेट में az J, सर जिंक का अमल्गम कैसे लिखा जाता है जिंक अमल्गम कैसे लिखा जाता है जिंक अमल्गम यह रहा है जिंक ब्रैकेट में क्या लिख दूँगा मैं हजी यह हो गया सर जिंक अमल्गम स्पिर मेगनेशियम का अमल्गम कैसे लिखा जाता है इते होटा से में अगेनशीयम का सिम्बल करें अग्या हूता है सर एम G फॉरकट पे क्या लिख दो हां इभांगल यह वाला इम्पोर्टन है郵ज रिकिविट एंड सॉलिड बढूँक कbags को कॉपर को डिसलॉल कि इसके सिर् mixing sort of alloy ही है बिल्कुल सही कह रहे है जी alloy है ये भी metal है वो भी metal है दो metals का mixture जो होता है वो क्या कहलाता है alloy कहलाता है आईए सबसे पहले एक छोटी से term के बारे में बात करते हैं जिसको सर अमल्गम को repeat कर दीजिए आईए repeat कर देते हैं अमल्गम क्या होता है alloy होता है alloy मतलब mixture होगा metals का mercury का किसी metal के साथ जैसे sodium अमल्गम होगा sodium का mercury के साथ alloy zinc का mercury के साथ alloy magnesium का mercury के साथ alloy ठीक है नेक्स बात करते हैं mole के बारे में किसके बारे मात करेंगे हम mole के बारे में पीड़ा ध्यान से सुनना और समझता सबसे पहली बात mole होता क्या है यहर mole ना एक number को represent करता है जैसी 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 एक पेर हम कहते हैं ना हम one pair of shoes लेके आए है one pair of shoes लाए है one pair of shoes खाए नहीं है अरे पापा वाली बात थोड़ा हो रही है कि तुमने एक pair shoes खाए है पापा से ना ना one pair of shoes आप लेके आए है तो मुझे बताए यह pair का मतलब क्या होता है पेर का मतलब होता है दो क्या pair का मतलब होता है दो इसी तरह से अगर मैं कहूं one dozen क्या होता है one dozen जैसे pair एक number है जो के दो number को represent करता है वैसे dozen भी एक number है वो कितने को represent करता है that is 12 को represent करता है जैसे पापा बोले मैं one dozen bananas लेके आँ हो आपके लिए ठीक है तो क्या कितने bananas लेके आए हैं तो four into twelve that is 48 ठीक है इसी तरह से मोल भी एक number ही है मोल भी क्या है वाबू एक number ही है जिसकी value कितनी होती है six point zero two two into ten raise to power 23 आप ऐसा भी लिख सकते हैं आप ऐसा भी लिख सकते हैं और ज्यादा numericals में approximation लेने के लिए आप ऐसा भी लिख सकते हैं तर इस number का कोई नाम होता होगा यस इस number का नाम होता है आवो गेड्रो नंबर अगर तो मोल क्या है एक number मोल क्या है एक number माल लीजे अगर मैं कहूं मेरे पास मेरे पास one mole pens है कितने वान मोल पैंज है तो बताओ मेरे पास कितने पैंज होंगे सर six into ten raise to power 23 पैंज होंगे ठिक के देखो लिखके देखो मैं कहूं मेरे पास कितने पैंज है है वन मोल केंज है तो बताओ मेरे पास कितने प्रॉक्सिमेटली 6 इंटो 10 रेस ठावा 23 मैं कहूं नहीं नहीं मेरे पास 2 नहीं पास 2 मोल पेंज है कितने पास है सरे को इंटो 6 इंटो पावर 23 मेरे जाल से इतना तो समझ आ गया कि मोल है क्या ये एक नंबर है ठीक है सर शुर्व मोल का काम क्या है ठीक है मोल है क्या है नंबर है ठीक है मोल का काम क्या है दिखे जब भी आप मार्किट से कोई चीज परचेस करने जाते हैं जैसे माल लीजिए डाल लेने जाते हैं है न चाल लेनी जाते हैं तो आप कैसे purchase करते हैं किलो ग्राम में इसा बहुता है जिसर्फोड किलो दाल दे दो, पांच किलो दाल दे दो, तो यानि कि दाल जब परचेस करी जाती है, तो वो मास में करी जाती है, जिसका युलिट या तो ग्राम होगा, या किलो ग्राम होगा, सर जब मार्किट से तेल परचेस करने जाते हैं, रिफाइन ओयल परचेस करने जाते हैं, दू से कम आठवी तो पास करके आओ दूद जो है किलो ग्राम में नहीं लीटर में लिया जाता है। आप ये बोल सकते हैं M fram को kita chemical purchase करने जाते हैं chemical purchase प्रचेस जाता है किसमे प्रचेस कि अगर वो कि ऑन की बहुत तो किसी भी chemical को जब हो परचेश करने जाते हैं तो उसको किसमे मेजर किया जाता है मोल में जैसे डाल को किसमे मेजर किया जाता है सर किलो ग्राम में दूद को किसमे मेजर किया जाता है लीटर में वैसे केमिकल्स को जब लिया जाता है मार्केट में तो वो किस में परचेज किया जाता है लाट इस मोल्स में जैट इस मोल्स में ठीक है एक मोल पैसा दे दू smart boy हाँ इतने पैसे मेरे पास होते तो फिर क्या ही बात दी वही है एक मोल तो नहीं दे सकता एक ड़ेजन पैसे जरूर दे सकता हूँ पर पैलेडियम क्या होता है बाबु एक एलिमेंट होता है पैलेडियम मुझे तो लग रहा है कि वेस्ट्री यहां से शुरू करने बढ़ेगी बेटा गलती हो गई है अब यह देखो इसे बोलते हैं periodic table यह बार गराफ नहीं यह पता चले तुम 6th Class में बैठ रहे हो कौन सा बार गराफ खोलके दे दिया आपने बेटा यह बार गराफ नहीं हैं इसे बोलते हैं periodic table periodic table के अंदर अलग अलग elements पाए जाते हैं total elements जो हैं वो 118 हैं कितने हैं 118 और यह रहा हमारा palladium यह भी एक element है इसका atomic number 46 दे रखा है ठीक है आई है जदा हो गया मेरे को लग रहा है क्या लिए कोई बात ही हो जाता है ठीक है ध्यान से सुनिये समझिये how to find मोल को find कैसे किया जाता है मोल को लिखा जाता है small n से यह कैसे find किया जाता है यह find किया जाता है तीन तरीक मांस दे रखा है वह यह चीज everything using lyric ग्राम दे रखी होगी मिली ग्राम दे रखी होगी जिस जब ग्राम लग गया ना नीचे बाद में ग्राम तो वह मास ही होता है ठीक है मास को डिवाइड करेंगे हम मोलर मास से तो आपके पास मोल्स आ जाएंगे ठीक है नहीं सर मालो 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 आपको आपको कुश्चन के अं बाबो डिवाइड कर दे ना उसको Avogadro's number से पताना Avogadro number कितना 6.022 into 10 raised to the 23 ऐसे लिखते है Avogadro number को N A फिर ये क्या होता है और भाई ये स्थोडियम है और ये क्या है ये Avogadro number है पिर कितनी value होती है Avogadro number की 6.022 into 10 raised to the 23 पर numericals में थोड़ा आसान करने के लिए हम 6 into 10 raised to the 23 भी ले सकते हैं ने ने सर हमें volume given है क्या given है बाबू volume किसकी given है gas की बाब गीवन है at NTP या STP सरी NTP स्थीप क्यों अरे बता रहो बता divided by 22.4 liter और 22.7 liter समझ जा रहा हूं सब समझ थोड़ा समझ सबसे पहली बात सर ये molar mass कैसे निकालते हैं ये molar mass कैसे निकालते हैं किसका निकालना है molar mass सर च4 का निकालना है carbon का representation ऐसे होता है atomic number mass number atomic number mass number देखो फिर molar mass of CH4 सबसे पहले लखो atomic number carbon का कितना atomic number है 12 multiply करो number of atoms से carbon की कितने atoms हैं याँपर सर सिरफ एक फिर प्लस hydrogen का रखो ये mass number 1 multiplied by कितने hydrogen की atoms हैं याँपर 12 प्लस 4 कितना होता है 16 gram ये molar mass है क्या आप मुझे molar mass निकालके दिखा सकते हो H2SO4 का hydrogen का symbol ये होता है sulfur का symbol ये होता है oxygen का symbol ये होता है molar mass of H2 SO4 निकाल कुछ बर्चे कह रहे हैं सर वे कुछ ज़्यादा ही basic हो गया भाई क्या करूं बताओ आप बताओ क्या करूं उनको मौका ना दे जिनके इलामत बरबाद हो गई है उनको छोड़ने उनको कहें के भाईया आप तो मायटे नहीं कर सकते नहीं कर सकता ना यार मैं ही हूँ मैं ही हूँ मुझे सिरफ थोड़े दिन का मौका दीजिए मुझे थोड़े दिन का मौका दीजिए एक दो क्लास बीच जाने दीजिए आप क्लास के अंदर ही J.E.Mains छोड़ो J.E. Advance के P.I.Q. आप कर रहे होगे चोड़ो कल की ग्लास में कर रहे होगे चोड़ो क्या बोला कल की ग्लास में कर रहे होगे मौका दो ना इनको भी मौका दो बेचारे ये भी सीखने आया यार घर से ठीक है ना Molar mass of H2SO4 Hydrogen का atomic mass कितना है 1 2 कितने atoms है 2 प्लस Sulfur का कितना है 32 इन्टू नमबर ओफ एटमस 1 Oxygen का कितना है 16 इन्टू नमबर ओफ एटमस तरहे एड करेंगे तो 98 ग्राम मेरे खाल से Molar mass निकालना आ गया है तो कभी भी mass दिया होगा उसको Molar mass से डिवाइड कर देना CH4 का mass दिया होगा तो CH4 के Molar mass से H204 का तो H204 से कोई और चीज दी होगी तो किसी और चीज से आपको Moles आ जाएगा ठीक है तर ये क्या है NTP, STP वाला स्यापा क्या है वो समझा हो ज़रा NTP या STP इसकी फुल फॉर्म है Normal Temperature and Pressure और STP की फुल फॉर्म है Standard ये Standard लिखा Temperature and Pressure तर ये कितना Temperature और कितना Pressure होता है Temperature तो देखो Temperature तो देखो 273 Kelvin ही है Pressure कितना होता है पुरानी वाली NCRT में अलग था नई वाली में अलग है पुरानी वाली NCRT में NTP या STP का Pressure होता था 180 और नई वाली में 1 बार पेपर में अगर कोश्चन आया सिरफ NTP STP लिखा हो है ना ये mentioned है ना ये mentioned है तो volume आयेगी 22.4 लिटर पेपर में कोश्चन आया NTP STP लिखा हो है Temperature 273 Kelvin और Pressure 1 ATM लगा हो है तब भी volume या पर 22.4 लिटर ही आएगी बड़ पेपर में कोश्चन आया NTP STP लिखा हो है Temperature 273 Kelvin है Pressure 1 बार है तब यहाँ पर 22.4 से डिवाइड नहीं करना 22.7 से डिवाइड करना है ना ये लिखा है ना ये लिखा है तब आपको 22.4 से डिवाइड करना है उपर volume gas की नीचे 22.4 से सर अगर लिखा हुआ आया ये लिखा हुआ आया तो 22.4 से डिवाइड कर देना ये लिखा हुआ आया तो 22.7 से डिवाइड कर देना क्या ये बात सबको clear है yes or no मैंने repeat करके भी दिखा दिया है अब मैं इसके उपर कुछ questions कराऊँगा ठीक है जे find number of moles in 64 gram of methane 24 into 10 raise for 23 molecules of CO2 gas CO2 and third 67.2 liter of CO2 gas at NTP एक ओर 45.4 liter of ethane gas at NTP और NTP या STP जो भी लिखा हुआ है लिखा हुआ साथ में temperature 273 Kelvin pressure 1 bar चलिए चारों कोशन solve करते हैं पहला कोशन आपको number of moles find out करने हैं किसके find out करने हैं methane के हमें क्या given है mass given है देखो unit से पता चल जाएगा mass given है अगर mass given है तो formula आएगा mass divided by molar mass उपर mass divided by molar mass क्या molar mass हमने methane का निकालना सीखा था yes sir 16 gram कितने आ जाएंगे और आ जाएंगे next number of moles CO2 के अपकी पर molecules given है molecules उपर आ जाएंगे molecules नीचे आ जाएंगे avogadron number ठीक है 24 into 10 raise to power 23 divide it by avogadron number क्या avogadron number की value सबको पता है yes sir 6.022 होती है but numericals में solve करने के लिए हम 6 into 10 raise to power 23 भी रख सकते हैं cancel out हो जाएगा yes 6 के table में 4 पे जाएगा yes next अपकी बार आपको moles find out करने है volume दे रखी है volume का unit होता है liter volume दे रखी है carbon monoxide gas की at NTP कहां पे दे रखी है at NTP दे ही नहीं रखा NTP कौन से वाला या NTP STP भी लिखा हो सकता है कोई बहुत बड़ी बात में दे नहीं रखा temperature 273 Kelvin pressure 1 ATM लेना है या 1 bar लेना है 1 ATM लेना है या 1 bar लेना है तब number of moles कैसे निकालेंगे उपर volume gas की NTP divided by 22.4 liter या 22.7 अगर ये रखूंगा या ये रखूंगा जब कुछ भी mention नहीं है तो 22.4 रखेंगे जब कुछ भी mention नहीं है तो 22.4 रखेंगे 22.4 रखेंगे तर cancel out हो जाएगा ये 224 के टेबल में स्थीदा 672 3 प्या जाता है तर next भी volume ही दे रखी है gas की ही दे रखी है अब की पर mention है temperature 273 Kelvin pressure 1 bar temperature 273 Kelvin और pressure 1 bar तो उपर volume जब pressure 1 bar होगा pressure 1 bar होगा तो divide किसे करना है 22.7 से divide किसे करना है 22.7 से तर point से point क्या हो जाएगा cancel out हो जाएगा 227 के टेबल पर ये 2 पर चला जाएगा क्या ये सब को clear है क्या ये सब को clear है आगे बड़े आएगे start कर रहे हैं हम concentration terms कई तरह की concentration हमें पढ़नी है concentration का मतलब क्या है market में chemical कैसे मिलता है कई bottles मिलेंगी chemical की molarity में कोई कोई mole fraction में कोई molality में उन सब को हमें पढ़ना है उन सब को हमें पढ़ना है ध्यान से देखना solution किन दू चीजों से मिलके बना होगा तर अभी अभी आपने बताया था solvent और solute solvent को किस से लिखेंगे through all the chapter जहां पर भी मैं A लिखूंगा समझ लेना मैं solvent की बात कर रहा हूँ जहां मैं B लिखूंगा समझ लेना मैं solute की बात कर रहा हूँ अच्छा मुझे जल्दी जल्दी बताओ ये कह फिर ये कह ये कह ये कह सर्थ W का मतलब होता है mass या weight chemistry में mass और weight दोनों सेम होते हैं ये है mass कहना है mass कहलो weight कहना है किसका क्योंकि ए लिखा हूँगा ठीक है सर सर अगर M लिखा हो Sorry M का मतलब है molar mass subscript में क्या लिखा हूँगा है A तो सर ये solvent के बारे ही बात हो री है अच्छा कहीं ऐसा लिखाओ एंड तो मोल्स होते हैं ए अच्छा तो यह मोल्स हैं सॉल्वेंट के किसके सॉल्वेंट के क्या मोल्स ऑफ सॉल्वेंट का फॉर्मूला क्लियर हो गया उपर मास नीचे मोलर मास देख लो चाहिए देख लो इतना मोल्स निकाले हो ना उपर मास नीचे मोलर मास उपर मैंने मास रखा का नीचे मोलर मास भी रखा सॉल्वेंट का तो मोल्स भी किसके आएगे सॉल्वेंट के ठीक है सर यह बताओ क्या यह क्या है W B जार डवल्यू का मतलब वही है कैमेस्ट्री में मास कहलो या वेट कहलो किसका फिर बी का बी मतलब सॉल्यूट की बात बहुत हो ज़िए अगर कहीं ऐसे लिखा हो, M, B, तो सर ये M का मदलब होता है, Molar Mass, B लिखा हुआ है, तो किसका Molar Mass है ये, Solute, ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं, N, B, तो N का मदलब क्या है, बेटा, ये Moles है, किसके Moles हैं ये, Solute के Moles है, ये, W, B, by M, B, वही, Mass of Solute, divided by Molar Mass of Solute, ये छोटी-छोटी Terms हैं, जो आपको पता हुनी चाहिए, ठीक है, सबसे पहली Concentration Term, कौन सी पढ़नी है हमें, that is, Molarity, क्या पढ़नी है, Molarity, सबसे पहली बात, सर, इसकी Definition क्या होती है, Moles in 1 Liter of Solution, जितने Moles 1 Liter of Solution के अंदर होते हैं, वही क्या कहलाती है, Molarity, वही क्या कहलाती है, Molarity, ध्यान से सुनिए, समझिए, मान लीजे, 4 Liter of Solution, के अंदर 12 Moles हैं, बताओ, Molarity कितनी होगी, Molarity को Capital M से लिखा जाता है, सर, 4 Liter के अंदर 12 Moles हैं, बताओ, एक लीटर के अंदर कितने होगी, एक लीटर के अंदर, 12, divided by 4, यही मोलारिटी है, यही मोलारिटी है, यही मोलारिटी है, एक, आईए, मेरे साथ पार्टिसिपेट करिए, मैं यहाँ पर Moles लिख रहा हूँ, Solute के, Volume of Solution लिख रहा हूँ, आप मुझे उसकी मोलारिटी बताइए, मोलारिटी है क्या, कितने मोल्स होंगे, एक लीटर में, 4 लीटर के अंदर, 12 मोल्स हैं, 4 रुपीज की, 12 टॉफी आती हैं, तो 1 रुपीज की कितनी आएगए, 12 divided by 4, उपर Moles रखी हैं, नीचे Volume रखी हैं, लीटर में, ठीक हैं, आओ ज़रा, आओ, माल लीजिए, 15 Moles हैं, Solute के, 5 लीटर सॉल्यूशन हैं, ठीक हैं, तो बताइए, मोलारिटी कितनी होगी, 20 Moles हैं, Solute के, 4 L Solution में, बताइए, मोलारिटी कितनी होगी, 60 Moles हैं, और 10 L Solution हैं, तब मोलारिटी कितनी होगी, 60 Moles है, Solute के, 12 L Solution है, तब मोलारिटी कितनी होगी, 84 Moles है, और 42 L Solution है, तब बताइए, मोलारिटी कितनी होगी, 96 moles है solute के ठीक है और 12 liter of solution है तब molarity कितनी होगी 105 moles है 35 liter of solution है तब molarity कितनी होगी ठीक है 120 moles है solute के 12 15 liter of solution है तब molarity कितनी होगी ठीक है और 160 moles है ठीक है और 16 liter of solution है तब molarity कितनी होगी सर molarity find out करने के लिए क्या है 5 liter के अंदर 15 moles है तो एक के अंदर कितनी होगी उपर moles नीचे total volume ऐसे किया था उपर moles नीचे total volume ठीक है सर कितनी होगी 3 आगे उपर moles solute के नीचे volume of solution in liters सर कितनी होगी 5 आगे सर उपर moles solute के नीचे volume of solution in liters सर 6 आगे सर उपर moles of solute नीचे volume of solution सर 5 आगे उपर moles of solute नीचे volume of solution सर 2 आगे उपर moles of solute नीचे volume of solution सर 8 आगे सर उपर moles of solute नीचे volume of solution in liters सर 3 आगे उपर moles of solute नीचे volume of solution लिटर में सर 8 आगे उपर moles of solute नीचे volume of solution सर ये 10 आगे क्या हमें molarity निकालनी आगे है उपर solute के moles हैं नीचे volume of solution in liters में बोलिए yes और no चलिए जिस सबको समझ आ गया है बहुत अच्छी बात है ऐसा करते हैं इसके लिख लेते हैं अब M.I.T. थोड़े से ही है छोटे से ही है जो आपने समझा है उसी को लिख रहा हूँ मैं उसी को लिख रहा हूँ सबसे पहली बात most important things जिसमें से molarity में से अगर question आएगा तो यहीं से आएगा आई कम से कम मेरे खाल से 7-8 question यह शायद पता नहीं कितने question एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ और पीछी एक question कर लिया दस, दस question करने के बाद मैं आप से formula खुद पूछ रहा हूं कि बताओ molarity का formula क्या है सर, उपर moles है solute के नीचे volume of solution है लीटर में क्या उपर moles of solute नीचे volume of solution है लीटर में क्या यही formula है formula अपने आप आपने derive कर लिया मुझे कुछ करना ही नहीं पड़ा क्या moles of solute को मैं ऐसे लिखूँगा बिल्कुल सर, moles को लिखा जाता है N से, solute के बारे में बात हो रही है तो B होगा, solute के बारे में बात होगी तो B होगा, मुझे जल्दी से moles का formula बताओ सर, किस के terms में? mass की terms में, molecule की NES या volume की terms में? mass की terms में लिखना है तो mass by molar mass, moles का formula अगर molecule की term में लिखना है तो molecule by avergat row number तर volume of gas की terms में लिखना है तो volume of gas at NTP divided by 22.4 या 22.7 सर, mass के terms में बताओ तो लिखना हो mass of solute by molar mass of solute थोड़ देर पहली बताया था, यह रहा, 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 number of moles of solute का मामला, mass of solute divided by molar mass, वही किया, मैंने भी, वही किया, मास of solute by molar mass, ठीक है, तर जो volume of solution है, volume of solution, वो मेरे पास, मिली लीटर की जगा लीटर में दी हुई है किसमें दी हुई है लीटर की जगा मिली लीटर में दी हुई है ध्यान सुना एक लीटर के अंदर 1000 ml होते है 1000 ml कहना है या 1000 cm3 कहना बात एक ही है क्योंकि 1 ml का मतलब 1 cm3 होता है ध्यान सुना बाबू जब भी लीटर को मिली लीटर में convert करना हो जैसे 5 लीटर है उसको मिली लीटर में convert करना है तो 5 को 1000 से multiply कर दूँगा 5000 ml हो जब भी लीटर को मिली लीटर में convert करना है तो 1000 से multiply करते हैं और फ़र जब मिली लीटर को लीटर में convert करना होता है तो थाउजन्ट से डिवाइड करते हैं तो अगर volume of solution milliliter में दी होई है तो बाबु इसको थाउजन्ट से क्या कर देंगे डिवाइड कर देंगे denominator को किसी भी चीज से डिवाइड करो denominator को किसी भी चीज से डिवाइड करो तो वो ऊपर चला जाता है उपर चला जाता है, क्या यह clear हो गया formula, क्या यह formula clear हो गया, जल्दी जल्दी बताईये, unit of molarity, आरे बच्चे कह रहे हैं, सर, कि यह काफी basic हो गया, आप पढ़ा लो, फे मैं पढ़ लेता हूँ, यह कर सकते हैं, मैं तो ज्यादा ज्यादा यही कर सकता हूँ, ठीक है, बच्चे कह रहे हैं, सर, आज भी watching हो गई है, 52, 53, आई, unit बताईये, इसका unit, पिटा, इसका unit क्या होता है, सर, mol का unit होता है, mol, और volume का unit किसमें है, लीटर में, ऐसा लिखा जाएगा, mol पर लीटर, यह उसको molar भी लिखा जाता है, यहां उसको capital M से भी लिखा, इसका मतलब भी molar है, यह भी molar है, और यह भी molar ही है, no issues regarding it, ठीक है, अच्छे जलो देखते हैं, थोड़ा सा दिमाग लगाते हैं, मैंना कोई HCL की bottle purchase करके लाया, उसके उपर लेखा हुआ है, 5 molar HCL, तो क्या मतलब है, इसका, सिर्फ molarity 5 दे रखिया, अरे, molarity का मतलब क्या होता है, moles of solute in 1 liter, moles of solute in 1 liter, तो बताओ फिर जल्दी-जल्दी, क्या, क्या है यहां पर, 5 moles of solute, तर solute कौन है, यहां पर, HCL दे रखिया, present in 1 liter of solute, अच्छा, ठीक है, जल्दी से बताइए, सर्म, आगर हमने कोई chemical purchase किया, और उस chemical की bottle पे कुछ ऐसा लिखा हुआ है, 12 M, N, O, H, तो बताओ इसका मतलब क्या लिखा हुआ है, 12, molarity 12 है, यानि कि, 12 moles of solute, solute को नहीं आपर, जो भी capital दे रखिया, एनियोच है, तो एनियोच लिख दूँगा, HCL होता, HCL लिख देता, कोई और होता, कोई और लिख देता, अगर molarity में से कोई कोशन आएगा, तो वो यहीं से आएगा, तो वो यहीं से आएगा, फिर अफ इतना सा हिस्ता ही M.I.T. है, यह भी मैंने 10 कोशन यहाँ पर प्रेक्टिस करा दिये हैं, अब और कोशन करेंगे, कोशन, कोशन, एंड कोशन, एंड कोशन, आप लोगों का फेस, कुछ ऐसा ही दिखने वाला है, इस कोशन को सॉल्व करने के बाद, ठीक है? वेरी गूड कोशन, मैंने पूचे, देखो, अच्छा कोई कोशन होता है, बड़ा मजा होता है, मैंने पूचा कि, क्या, जो मोलारिटी होती है, वो सॉल्यूट की ही होती है, हाँ बाबू, उसकी डेफिनिशन में भई है न, मोल्स ऑफ सॉल्यूटी इन वान लीटर, तो सॉल्यूट की ही होगी, ठीक है, ये, आईए, कोशन क्या पूचा हुआ है, कैलकुलेट दा मोलारिटी ऑफ एन वाच, मोलारिटी एन वाच की निकालनी है, वही सॉल्यूट की निकालनी है, अभी-अभी मयंक ने पूचा भी, वेल दन मयंक, और दा गुड कोशन, इन दा सॉल्यूशन, परपेर बाई डिजॉल्विंग, पूर ग्राम, इन इनफ वाटर टू मेग, तू फिफिटी एमेल अफ सॉल्यूशन, अच्छा, जो भी कैमिकल दिया होता है बावू, वो क्या होता है, सॉल्यूट होता है, है शॉल्यूट को किसे देनोड करते हैं, बी से, कितना दे रखा है वो, कितना दे रखा है, सर्फ पौर ग्राम डिजॉल्व किया हो आ है, सॉल्यूट का मास, पौर ग्राम है, वाल्लियूम आफ सॉल्यूशन, रद्फू फिफ्टी एमेल दे रखिये, Surfer WB नीचे MB पर मोल्स आ ज़ए मोल्स बिलकुल सही क्या रहे है डिवाइडिड भाय वॉल्लीम ऑफ सॉल्यूशन मिली लीटर में भेटा अगर मिली लीटर होगा तो ऊपर 1000 आएगा मिली लीटर नहीं होगा तो ऊपर 1000 नहीं आएगा यह मिली लीटर में है, तो उपर 1000 आएगा, क्या हमारा आंसर आ चुका है, 4, 10, क्या 4 by 10 is equal to 0.4 molar हो गया, बहुत बढ़ी है, अच्छा लग रहा है, आसान लग रहा है, तो अच्छी बात ही है न, इसमें बुरा क्या है? मुझे पता है, आप लोगों का चेहरा भी कुछ-कुछ ऐसा ही बन रहा होगा, got the molarity right for the first time, बढ़ी है, बढ़ी है, एक बार और सर, बिलकुल एक बार और कराएंगे, बढ़ क्या ये question, इसी साल का, इसी साल का 2000, अगर देखो देखो, फिर बात को सुनो, simple चीज़ों के simple solution होत कि सर, ये चीज़ें बहुत आसान है, बहुत आसान है, अब दो चीज़ें हो सकते हैं, यह तो मैं irrelevant पढ़ा रहा हूँ, यह मैं relevant पढ़ा रहा हूँ, relevancy का कैसे पता चलेगा, सर अगर ये exam में questions आ रहे हैं ऐसे, तो आप relevant पढ़ा रहे हूँ, अगर exam में ऐसे question नहीं आ रहे में सिरफ एक से डेड़ महीना पहले जो question आया है, क्या वो देखते हैं, क्या वो आप solve कर पाते हैं या नहीं कर पाते हैं, ठीक है, एक decimeter cube का मतलब होता है, एक लीटर, करो वही कर, इसी साल, तब 23 January को second shift में, J-E means में ये question आया है, आप देखते हैं, solve कर पाते हैं के नहीं, volume of 3 molar, NUH, molarity दे रखी है, 3 molar, formula weight, यह molar mass ही है, NUH का molar mass, 30 gram, which can be prepared from 84 gram of NUH, NUH जो भी chemical होता है, वो solute होता है, उसका mass दे रखा है, 84 gram, हाँ, आप से volume पूछी है, volume, volume, क्या हम, simple formula, जो आज हमने MIT में लिखा था, क्या हम उसको लगा सकते हैं, volume अगर, लीटर में है, तो उपर 1000 नहीं आएगा, लीटर में नहीं है, 2000 आएगा, हमें लीटर में निकालनी है, आओ, आओ, molarity, सर्थ 3D रखी है, WB सर्फ 40 दे रखा है, sorry, WB 84 है, MB सर्फ 40 दे रखा है, volume आपको निकाल लीए, आएगे, volume कितनी हो जाएगी, सर्फ cross multiply कर लो, volume उदर चली गई, यहां आगया, 84, divided by 40 into 3, ठीके पीटा, cross multiply करना आता है, सर्फ यह 3 के table में, यह 28 पे चला जाएगा, बिल्कुल सही, सर्फ यह 4 के table में, किस पे, 4 के table में, यह 7 पे, यह 10 पे, सर्फ 7 by 10 हो गया, क्या इसको 7 into 10 raise to power minus 1 लिख सकते हैं, यह, क्या आँसर, क्या answer आँसर आगया, इसको x लिख देता हूँ, क्या, x, x into 10 raise to power minus 1, x कितना आँगया, 7, answer क्या है, 7, इसी साल का question है, इसी साल का question है, इसी साल आया है, कोई पुरानी बात नहीं कर रहा है, कोई के, ओहो, तो बड़े पुराने जमाने में आता था, ऐसा है नहीं वए, 7,000 for a reason, तर नीचे 250 क्यों लिया, पिछली question की बात कर रहे हो, बाबु कैसी बाते कर रहे हो है न, आप अभी आये हो, volume of solution अगर milliliter में आ तो उपर 1000 आएगा, volume of solution, milliliter में आ ये रख, तो 250 नीचे रख लिया, ऐसे मत करो, यह अभी आये हो, यह थोड़े से slow, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, एक और question करोगे, एक और question करोगे, सिरफ और सिरफ, दो-तीन साल पहले आया हुआ question है, अच्छा question है, आपके सामने है, आपको आसान लग रहा है, तो उसका मतलब आप intelligent है, है सर, ऐसा भी आ गया, ऐसा भी आ गया, मतलब कि ऐसा मुझे लग रहा है, अगर आपको समझ आ रहा है, तो intelligent तो बोलना है पड़ेगा आपको, चलिए बढ़ी है बढ़ी है आईए आराम आराम से करते हैं कोई जल्दी नहीं molarity of solution molarity बतानी है solution की prepared by dissolving जब dissolve किया जा रहा है 6.3 gram of oxalic acid formula दे रखा है कितनी बार बोलू जो भी chemical दिया होगा वो solute होगा उसको B से लिखा जाएगा mass कितना दे रखा है solute का 6.3 gram इन 250 ml of water volume of water solution ही होगा basically dilute solution dilute वो होता है जब solute बहुत कम हो solute बहुत कम हो is x into 10-3 तो आपको x निकालना है फिर भई पहले molar mass निकाल लो अब ये मत कहना molar mass कैसे निकालूँगा आज ही सिखाया है हमने बताओ भई सबसे पहले hydrogen का mass 1 दे रखा है into कितने hydrogen है यहाँ पे सर दो यहाँ पे 4 यहाँ पे सर 4 कैसे होगे अबे एक H2O में दो hydrogen होते हैं तो 2 H2O में कितने होगे? 4 4 यहाँ पे 2 यहाँ पे 6 अक्स कार्बन 12 में 4 अट्वल into कितने कार्बन है यहाँ पे? 2 यहाँ पे 12 यहाँ पे plus oxygen सर चार oxygen यहाँ है 2 oxygen यहाँ 6 होगे सर 6 into क्या हम molarity निकाल सकते हैं? molarity और फिर वही formula वही था उपर WB नीचे MB उपर WB नीचे MB volume of solution अगर ML में है तो उपर 1000 आएगा ML में है उपर 1000 आएगा तर solve कर लीजिए आईए solve करते हैं 250 के डेवल पे 4 अगर यहाँ पॉइंट हटा दूँ यहाँ 10 आजाएगा क्या यह 2 के टेबल पे आता है? क्या यह 2 के टेबल में 4 पे चला है 2 by 10 आगया बिलकुल सर इसको 2 into 10 raise to power minus 1 लिखेंगे सर आउक्षियन के रहा 5 है बाबु छेन एक H2O के अंदर एक आउक्षियन होता है तो 2 H2O के अंदर 2 होंगे न 4 यहाँ पे 2 यहाँ पे 6 होंगे आई जल्दी से बताइए मोलारेटी कितनी दे रखिए मोलारेटी दे रखिए X into 10 raise to power minus 2 I कितनी है 2 into 10 raise to power minus 1 सर इसको ऐसे लिखे लो न 20 into 10 raise to power minus 2 बिल्कुल सही कहा रहे है क्या X आगे 20 क्या X आगे 20 अब यह मत कहना कि आप आपने इसको ऐसे कैसे लिख दिया भाई मैंने 10 से क्या कर दिया multiply 10 से क्या कर दिया जो divide किया है यहाँ आ गया जो multiply किया है वो यहाँ ठीक है बढ़िया जी बढ़िया बढ़िया अच्छा कोशन है शायद दृष्टी है पता नहीं क्या नाम लिखा हुआ था आपने वाटर को solution ही क्यों ले लिया जब solution dilute होता है तो बढ़ा बोलू जब solution dilute होता है तो solvent की और solution की volume सेम होती है स्थर dilute क्या होता है जब solute बहुत कब स्थर मुझे समझ नहीं आया वह समझाता हूँ आपकी water tank होता है घर पे water tank होता है छट पे हाँ सर होता है उसका धक्तन किसी दिन खुला रह गया ठीक और किसी ने उसमें जाके इतना सा इतना सा नमक डाल दिया पहले तो उसमें अकेला पानी था जैसे आपने इतना सा नमक डाला अब solute भी हो गया है और solvent भी हो गया क्या आब ये solution हो गया हाँ क्या अब नल खोल के देखोगे तो नमक वाला पानी आएगा क्या पानी विलकुन नमकीन हो जाएगा नहीं सर कोई खास फरक नहीं पढ़ने वाला वोई कह रहा हूं मैं जब solute की quantity बहुत कम होती है तो solution को हम dilute बोलते हैं ठीक है बढ़ी है एक और करेंगे मेरा बाबू दबा दबा के questions है वाई कोई tension लेने की जरूरत नहीं है लीजिए जेई में 2024 का question है 6.02 into 10 is for 20 molecules of urea 100 ml में present है आप से concentration बूची गई है कौन सी concentration molarity की concentration बूची गई है आईए ऐसा question है जिसको हम करेंगे पोल की form में जो आप answer लिखेंगे A, B, C, D वो यहाँ पर mark हो जाएगा क्या molarity ऐसे ही निकालते थे उपर number of moles नीचे volume लीटर में आए तो उपर 1000 नहीं आएगा अगर मिली लीटर में होती थी तो वाबू उपर 1000 आ जाएगा क्या हमें molecules दे रखे हैं तो moles निकालने आते हैं सराज ही सिखाया आपने जब molecules दे रखे होते थे उपर molecules नीचे Avogadros number नीचे Avogadros number क्या वन बाइ 1000 आ जाएगा रग दो value पर यहाँ पर रग दो number of moles कितने आ गए 1 बाइ 1000 volume मिली लीटर में है तो उपर 1000 आएगा क्या 1000 से 1000 cancel out हो गया क्या 1 बाइ 100 हो गया क्या 0.01 molar हो गया क्या answer यही है option number B option number B यह भी P by Q था दो question अब यह आपके home work में है B answer था ना B answer था top करेंगे पोल को B answer लिखेंगे 92% बच्चों का सही है बहुत बढ़िया जी बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया इसका मलम काफी अच्छे तरीके से बच्चे कर रहे हैं रमकार हैं यह कौन सा होता है बाई ceiling gang emotional dance emotional dance नहीं होता emotional damage होता है वो भी पता चलेगा आपको धीरे धीरे बहुत सरे बच्चे बहुत सरे top 100 होते हैं कि सारे दिखाते हैं यह YouTube में नहीं top 100 ही दिखाते हैं अरे यह देखो कितना प्यारा सा नाम है हिंदी चीनी भाई भाई को बहुत सीरियसली ले गए है आए यह पेटा होमवक में करेंगे आप इसका solution आज ही मैं record करूँगा आपको कल class शुरू होने से पहले मिल जाएगा same goes for this one इसको भी होमवक solution में करेंगे आए next बात कर रहे हैं हम formality की क्या नाम है formality जैसे क्या इंडियन्स में formality होती है क्या होता है जैसे हम किसी को किसी बड़्डे पार्टी बुलाते हैं शादी बुलाते हैं यह लीजे कार्ड हमारे गर में शादी है आप आईएगा ठीक है और साथ में कह देते हैं गिफ्ट लाने की कोई जरूरत नहीं है कोई जरूरत नहीं है अरे भाईया यह हम सिरफ कह रहे हैं formality के लिए हम इंडिरेक्टली आपको बता रहे हैं कि सब जाने कुछ ना कुछ गिफ्ट ला रहे हैं आप भी लेकर आना यह बिलकुल formality की तरह ही है है ना formality की तरह ही है same is the case here formality और molarity में कोई डिफ्रिंस नहीं है जब solute कोई आइनिक compound होगा तो molarity formality हो जाती है molarity formality हो जाती है क्या बोला मैंने क्या बोला आराम से आराम से आराम से जो होगा वो कोई आइनिक compound होगा आइनिक compound तो molarity को ही formality बोल देते हैं molarity को ही हम formality बोल देते हैं अच्छा तर इसका formula क्या होगा पहले बताओ क्या molarity का formula यही था WB यहाँ thousand यहाँ volume solution की ml में फिर वही ml होता था thousand आता था लीटर होता था तर यहाँ पर क्या आता था यहाँ पर mb आता था देख लो यही फॉर्मला है नो यही फॉर्मला कोई नया दो नहीं कोई कहा दो ओ हो यह तो नया formula करा दिया आपने यह तो मुझे पता हैं यहां मोलर मास की जगह एम भी की जगह यहां पर एफ भी आ जाएगा फेस्बुक कहा से आगया बेटा यह फेस बुक नहीं है यह फार्मूला मास है सॉल्यूट का फार्मूला मास है पर आपने MB निकालना, molar mass निकालना सिखाया है, formula mass कैसे निकलेगा, भाई, shame to shame है, जैसे molar mass निकालते थे, वैसे formula mass निकालते, यह formality ही है, यह formality ही है, यह molarity ही है, कोई फरक नहीं है दोनों में, जब solute एक ionic compound होता है, molarity को formality बोल देते हैं, खत्तम, टाटा, भाई भाई, सर इसका unit क्या होगा, अबे सेम ही है यह यार, moles of ionic solute, moles of ionic solute, same, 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 जब solute ionic compound होता है, molarity को हम formality बोल देते हैं, formula भी हमने molarity वाला ही लिख है, mb की जगा fb लिख है, formula mass, जैसे निकालते हैं, जैसे molar mass निकालते हैं, तर एक question करा दो, एक question करा दो, लो, कर लो, how many grams of ionic solute, how many grams of ionic solute, kya पूछा हूँ है, gram पूछे हूँ है, ionic solute, wb पूछा हूँ है, w का मनलब होता है, mass, यह पूछा हूँ है, should we dissolve to make 100 cm3, अच्छा, अच्छा, volume दे रखिए, 100 ml, ml करना है, ml, cm2 करना, cm2, दोनों सहीम होते हैं, of .15, formal, अच्छा, formality दे रखिए, .1, gram, formula mass, fbb दे रखा है, 40 gram, भाईया जी, formula रख लो, answer आजाएगा, यह था, wb, 1000, अगर volume solution की ml में है, 1000 आएगा, जल्दी जल्दी बताइए, क्या हमें, यह भी दे रखा है, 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 यह निकालना है, रखो, f की जगा, 0.15, wb, find out करना है, यह 40, volume ml में कितनी है, 100, सॉल्व कर लीजिए, wb किसके बराबर आ गया, 0.15 को 4 से multiply कर दीजिए, 0.6 gram आ गया, टाइम हो गया, बढ़ी है, बढ़ी है, आज आपको कुछ homework में questions मिलेंगे, उनको solve करिएगा, concentration terms हम यहीं से continue करेंगे, एक बात का ध्यान रखिए, that is not today, दुनिया इधर की उधर हो जाए, हम कोई भी backlog create नहीं होने देंगे, नहीं होने देंगे, नहीं होने देंगे, ठीक है, पता कैसे चलेगा, यह आइनिक compound है, ions होंगे, उसमें, cations and ions, positive negative charge होगा, homework का solution कहां मिलेगा, आपके batch में ही मिलेगा, जहाँ पर सारे chapter बने होते हैं, chemistry के अंदर जाएंगे, physical chemistry, physical chemistry के अंदर chapter बने होगे, वहाँ पर एक में folder बनवा देता हूँ, homework solution, यह homework करके ऐसा कुछ लिखा हो, चले, आज पहली बार कुछ ऐसी बात करते हैं, जो मैंने भी आज तक कभी नहीं किया, होता क्या है, सारी जिम्मेवारी जो backlog की है, वो सारी की सारी students के उपर डाल दी जाती है, सारी की सारी students के उपर डाल दी जाती है, आप 4-5 दिन class नहीं लेंगे, उसके बाद कभी class लेने आएंगे, आपको समझ नहीं आएगा क्यों, obviously 4-5 दिन का gap हो गया, फिर मैं कहा दूँ, आरे यार तुमने class नहीं ली, तुमने class नहीं ली, तुमने class नहीं ली, तो teacher की countability का आँपे है, सर जब आप छुटी करते हो तब क्या होता है, हम जब छुटी करते हैं, हमें तो obviously डांट मिलती है, हमें तो कोई चीज समझ नहीं आती है, हमें तो परिशानी होती है, बड़ आपका क्या, आप तो छुटी भी कर ले होगे, उससे अगले दिन आ भी जाओगे, जहां से शुरू करना दुबारा वाँ से शुरू कर दोगे, तो चलिए ऐसा करते हैं, जो हमने आज तक कभी किसी बैच में नहीं किया, मैं, it's a tough call, गहना बहुत असान है, करना बहुत मुश्किल है, ठीक है, मैं कोशिश करूँगा, अपनी 100% कोशिश करूँगा, कि आपके बैच में, जब तक आपका physical chemistry finish नहीं हो जाता, मैं एक भी द चुटी ना करूँ, ताके सबसे पहले, तो ये मेरे लिए apply होना चाहिए, not today, ठीक है, and फिर आपके लिए apply होगा, इससे पता चलेगा, वाके teacher भी कितना committed है, नहीं तो सारी बात तो student के उपर डाल दी जाती है, तू नहीं पढ़ता, तू नहीं करता, तुम ये नहीं करते, तो देखते हैं कि ये बात पर मैं भी टिका रहता हूँ, या नहीं टिका रहता हूँ, ये tough call है, because I mean, किसी भी दिन चुटी ना होना, ये बहुत बड़ी बात हो जाएगी, मनलब की tough call है, ऐसा करना बहुत मुश्किल है, but let's see, let's try, let's give our best shot, ठीक है, डिपी पी आज मिलेगा, नहीं आज डिपी पी नहीं मिलेगा, ठीक है, ठीक है, कल से डिपी पी मिलना शुरूर, पर चलिए है न, thank you, thank you, thanks to you, ठीक है, जी शुकरिया, शुकरिया, इतना प्यार बरसाने के लिए, ठीक है, डिपी पी कल से मिलेगा बाबु आपको, ठीक है, मेरे लिए भी के एक भी दिन चुक्ती ना करना मिलते हैं आप सबसे next class में revise जरूर करके आईएगा बाती सारी बाते मेरे उपर छोड़ दो homework solution में आप आज आपको मिलेगा ही मिलेगा ठीक है that is in batch में जाएंगे homework solution का एक वो टैब बनाओगा कल तक आपको class से पहले homework solution वहाँ पर मिल जाएगा ठीक है बिलते हैं आप सबसे next class में thanks for giving us your time thank you अच्चो